C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का तीसरा सबक।
सबक तीन, AKALMAND Kisaan. लोक कहानी।
सफ़ा ग्यारह। पुराने जमाने में भारत में एक राजा राज करता था। ये राजा बहुत रहमदिल था। उसके राज में सब खुश थे। राजा अपनी प्रजा की हालत देखने के लिए कभी-कभी महल से बाहर निकला करता। सब लोग राजा की इज्जत करते थे। एक दिन राजा घूमने गया। रास्ते में उसे एक किसान दिखाई दिया। किसान अपने खेत पर काम कर रहा था। राजा उसके खेत पर गया। उस खेत में किसान ने गेहूं बो रखे थे। खेत बहुत हरा भरा था। राजा खेत देखकर बहुत खुश हुआ। उसने किसान से जाकर पूछा।
तुम इस खेत से कितना कमा लेते हो?
किसान ने जवाब दिया।
हुजूर, बस ये समझ लीजिए, एक रुपया रोज के हिसाब से पड़ जाता है। अच्छा, एक रुपया रोज? तो फिर तुम उस एक रुपए का क्या करते हो?
राजा ने पूछा।
जी, उस एक रुपए में चार आने तो रोज खा लेता हूँ, चार आने का कर्ज उतारता हूँ और चार आने कर्ज देता हूँ। अब बाकी बचे चार आने तो उन्हें कुएँ में फेंक देता हूँ।
सफ़ा बारह। राजा किसान की बात सुनकर हैरान हुआ। उससे पूछा।
मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझा, मुझे इसका मतलब बताओ।
किसान ने हाथ जोड़कर कहा।
हुजूर, इसका मतलब यह है कि चार आने जो खाता हूँ वो तो मेरे ऊपर और मेरी बीवी पर खर्च होते हैं। चार आने का जो मैं कर्ज उतारता हूँ उसका मतलब है कि चार आने मैं अपने माँ और बाप पर खर्च करता हूँ। उन्होंने मुझे पालने पोसने पर जो खर्च किया था वो मुझ पर कर्ज है। चार आने जो कर्ज देता हूँ वो मैं अपने बच्चों पर खर्च करता हूँ ताकि जब बूढ़ा हो जाऊँ तो वो मेरी खिदमत कर सकें। चार आने कुएँ में फेंकता हूँ तो इसका मतलब है कि मैं इतना खैरात करता हूँ।
राजा ये जवाब सुनकर बहुत खुश हुआ। उसने किसान को इनाम दिया और कहा।
देखो, जब तक तुम मेरा मुँह सौ बार ना देख लो, इस बात को किसी को ना बताना।
किसान ने वायदा कर लिया। राजा अपने महल वापस चला आया। अगले दिन उसने ये बात दरबारियों को बताई और उसने सबसे इसका मतलब पूछा, मगर कोई भी उसका मतलब ना बता सका। वजीर बहुत होशियार था। उसने राजा से कहा,
सरकार, कल मैं इसका मतलब आपको बता दूँगा।
वजीर उसी दिन उस किसान के पास गया और उससे उसकी बात का मतलब पूछा। किसान ने कहा,
राजा ने मुझे मना किया है, मैं जब तक सौ बार उसका मुँह ना देख लूँ, तुम्हें इसका मतलब नहीं बता सकता।
वजीर ने कहा,
कोई तरकीब बताओ, मैं राजा से वादा कर चुका हूँ कि कल उसे इसका मतलब ज़रूर बताऊँगा।
सफ़ा नंबर तेरह। किसान कुछ देर तक तो सोचता रहा और फिर उसने कहा,
एक तरकीब है, तुम मुझे सौ अशर्फियाँ दो, मैं तुम्हें ये बात बता दूँगा।
वजीर उसके लिए तैयार हो गया। उसने किसान को उसी वक्त सौ अशर्फियाँ दे दी। किसान बहुत खुश हुआ और उसने वजीर को सब कुछ बता दिया। अगले दिन दरबार में राजा ने वजीर से किसान की बात का मतलब पूछा तो वजीर ने किसान की बात का ठीक-ठीक मतलब बता दिया। राजा को किसान पर बहुत गुस्सा आया। उसने फौरन सिपाही भेजकर किसान को दरबार में बुला भेजा। किसान दरबार में आया तो राजा ने कहा,
तुमने हमसे वादा किया था कि किसी को अपनी बात का मतलब नहीं बताओगे, लेकिन तुमने वज़ीर को सब कुछ बता दिया। तुमने वादा खिलाफी क्यों की?
किसान ने कहा,
सरकार, आपसे वादा किया था कि जब तक मैं आपका मुँह सौ मर्तबा ना देख लूँ, इस राज को किसी से ना बताऊँ। हाँ ठीक है, मगर तुमने एक मर्तबा भी मेरा मुँह नहीं देखा। नहीं सरकार, मेरे पास सौ अशर्फियाँ हैं, उन पर आपकी तस्वीर बनी है। मैंने सौ अशर्फियों को देखकर ही ये बात बताई है।
राजा किसान की अक्लमंदी पर बहुत खुश हुआ और उसने उसे सौ अशर्फियाँ और इनाम में दी। किसान खुश-खुश राजा को दुआएँ देता हुआ अपने घर चला गया। सफ़ा नंबर चौदह।
मानी याद कीजिए।
राज,
हुकूमत,
परजा यानी प्रजा,
अवाम,
खैरात,
सवाब की नीयत से कुछ देना,
कर्ज,
उधार,
राज,
भेद,
वादा खिलाफी,
वादे से फिर जाना,
दरबार,
शाही अदालत,
दरबारी,
दरबार में हाजिरी देने वाले,
अशरफी।
सोने का सिक्का।
सोचिए और बताइए।
एक, राजा महल से बाहर क्यों निकलता था?
दो, राजा ने किसान से क्या सवाल किया?
तीन, किसान एक रुपया किस तरह खर्च करता था?
चार, किसान ने एक रुपए के खर्च का क्या मतलब बताया?
पाँच, राजा को किसान पर क्यों गुस्सा आया?
छह, किसान ने राजा से क्या वायदा किया था?
सात, किसान ने अपना वादा किस तरह निभाया?
सफ़ा नंबर पंद्रह। खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए।
एक, पुराने जमाने में भारत में एक राजा खाली जगह करता था।
दो, किसान अपने खाली जगह पर काम कर रहा था।
तीन, खाली जगह रोज के हिसाब से पड़ जाता है।
चार, खाली जगह उसी दिन किसान के पास गया।
पाँच, मुझे सौ खाली जगह दो, मैं तुम्हें ये बात बता दूँगा।
छह, किसान खुश-खुश राजा को खाली जगह देता हुआ अपने घर चला गया।
सही जुमले पर सही और गलत पर गलत का निशान लगाइए।
एक, राजा बहुत रहम दिल था।
दो, किसान ने खेत में चावल बो रखे थे।
तीन, किसान रोजाना पाँच रुपए कमाता था।
चार, वजीर ने कहा, सरकार, कल मैं इसका मतलब आपको बता दूँगा।
पाँच, वजीर ने किसान को हजार अशर्फियाँ दीं। यहाँ लिखे हुए लफ्जों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। हरा भरा,
कर्ज,
खर्च,
खिदमत,
तरकीब,
गुस्सा।
वादा खिलाफी। सफ़ा नंबर सोलह।
इन लफ्जों के मुतज़ाद लिखिए।
रहम दिल,
बूढ़ा,
इज्जत,
होशियार,
खुश,
गौर करने की बात।
राजा किसान की बात सुनकर हैरान हुआ।
राजा को किसान पर बहुत गुस्सा आया।
इन दो जुमलों में की और को इस्तेमाल हुआ है। ये ऐसे लफ्ज़ हैं जिनके अलग मानी नहीं, लेकिन ये दो लफ्ज़ों के दरमियान ऐसा ताल्लुक़ कायम करते हैं कि ये अगर ना हो तो सारा जुमला बेरब्त हो जाता है। कवायद में इन्हें हरूफ रब्त कहते हैं।
हुजूर, सरकार, महाराज वगैरह कलमे इज़्ज़त और एहतराम के लिए बोले जाते हैं।
किसान अपनी कमाई का एक हिस्सा माँ-बाप पर ज़रूर खर्च करता था।
आपने देखा कि राजा किसान और वज़ीर की बातचीत के शुरू और आखिर में दो छोटे-छोटे सीधे उल्टे वाव बने हुए हैं। उन्हें वावीन कहते हैं। मसलन, वावीन शुरू, तुम इस खेत से कितना कमा लेते हो? वावीन खत्म।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का तीसरा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक चार आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.